अकसर सब्सियों में या फिर कोई ब्रेट रेसिपी में ऐसा होता है कि गार्लिक बहुत ही फाइनली चॉप करना होता है या फिर उसे जिंजर गार्लिक का पेस्ट बनाना होता है तो या ब्लेंडर में इतना चल नहीं पाता अगर आप कम-कम बना रहे हो तो तो मैंने मंगाया ये इसको हाथ में भी पहन सकते हैं और देखते हैं कि क्या ये मेरी उमीदों पर कड़ा उतरता है कि नहीं या फिर ऐसे ही मेरी आंसू भेते रहेंगे तो मैंने यहाँ भी ले लिया है ओडी का इको बेक क्योंकि मैं नहीं चाहती यार कि ये डो चिपक जाए तो डो बनाने के बाद ना मैंने लगा दी है तंदूरी में अब बारे आचुकी है कि चेक किया जाए कि गार्लिक सच में अपना कमाल दिखा पाते हैं कि नहीं और आप देख रहे हो यार कितना अच्छे से ये मैश हो गए है और यहां मैंने बटर के बाद उसमें गार्लिक डाला ब्लाक पेपर चिली फ्लेक्स और इग्यानों डालने के बाद धन्यापती डाली गार्लिक को प्रेस करते ही न अगर आपको लगे कि वो जो गार्लिक है वो होल्स में भर जा रहा है तो उसको जटक दो एक बार के लिए और सारा अग्दम जड़के आ जाएगा और बस बहुत मज़दार चीज है तो आप भी खाओ प्यों मज़े करो और कुश रहो मैं तो चली खाने